कि पहलवान बेटियों को जो नय नहीं दिया उसको किसको इस्तिफा देना चाहिए कि सत्तर हजार करोण के सिचाई घोटाले का जिस पर आरोप लगाया उस अजीद पवार को छगन भुजबल को हसन मुश्रिफ को किसको इस्तिफा देना चाहिए लेडर ओफ अपोजिशन सु को इसको इस्तिफा देना चाहिए कि नयतिक्ता आप केजरिवाल को सिखा रहे हैं भाजपाई एक नंबर के बेहिमान हिंदुस्तान की सबसे भरस्त पार्टी लाखों करोण का चंदा और हेर फेर करने वाली पार्टी जिन्होंने पंद्रा लाख करोण रुपए पूंजी पत्यों का माफ किया जिन्होंने नोडबंदी का घोटाला किया जिन्होंने बैंक के सेटलमेंट के नाम पे तीन लाख तिरपन हजार करोण रुपए चंद पूंजी पत्यों का माफ कर दिया जिन्होंने अपने एक दोस्त के लिए अडानी के लिए हिंदुस्तान की सारी सं संपत्यां निलाम कर दी बिजली हो पानी हो कि सेल हो कोल हो रेलवे हो एयरपोर्ट हो पोर्ट हो सब उसी एक व्यक्ति को दे दिया वो हमें नयतिकता सिखा रहे हैं हिंदुस्तान के 82 करोण लोग पांच किलो रासन पे जिंदा हैं और उनका दोस्त प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का पूरे देश की संपत्ति लूटेगा और धाई लाग करोण रुपए का करजा लेके घ लाग मार दिया उस अनर्वंद के रिवाल को यह नृतिकता सिखाएंगे जिन्होंने 49 दिन की मुख्य मंत्री की कुरसी को लाक मार दिया कि 39 के मुख्य HoşIGHT 59 की को नहीं चोड़ता कि मुख्य मंत्री बनेते पहली बार दिल्ली के 49 दिन के बार लात मार दिया उस कुरसी को आज सवाल नैतिक्ता का नहीं है याद रखिएगा बार बार मैं इस बात को कह रहा हूँ याद रखिएगा इस बात को नैतिक्ता का सवाल ही नहीं है नैतिक्ता का सवाल होता तो सबसे पहले कारगिल के फाउजी की पत्नी जहां पे निवस्त करके घुमाई गई मड़ीपूर में दंगे हो रहे हैं एक साल से, वहाँ पे इस्तीफा होता, नैतिक्ता का सवाल होता, तो अजे मिस्रा टेनी का ललका जो चार किसानों को कुचल के मार देता है, उसका इस्तीफा होता, पहलवान बेटियों को नया मिलता, नैतिक्ता का सवाल होता तो, नैतिक्ता का सवाल होता तो चुन-चुन के भरस्टाचारियों को अपनी पार्टी में सामिल करके मंत्री पत्पने बिठा रहे होते, मोदी जी, नैतिक्ता सिखा रहे हैं, आदर्स घोटाले बाज को आप जो है राज्यसवा में भेज के हमको नहतिकता सिखा रहे हैं कि बात पहूं ले यह सवाल नहतिकता का नहीं है मैं फिर कह रहा हूं यह सवाल भारत के लोगतंत्र को बचाने का है आज के दिरिवाल इस्तीफा दे देंगे आम आदनी पार्टी को खतम कर दिया जाएगा सारे विधायकों को तोड़ा जाएगा जेल में डाला जाएगा हमारे मंत्रियों को जेल में डाला जाएगा पंजाब के मंत्रियों को विधायकों को जेल में डाला जाएगा पंजाब के मुख्य मंत्री को जेल में डाला जाएगा उनसे इस्तीफा मांगा जाएगा स्टालिन क को जेल में डालेंगे तेज़स्ट्वी को जेल में डालेंगे जुक्रालFit है तो अंतो biliyor मों से जुक्ष। सब्सक्राइब करेंज़ तुम्हारी हों फ़ारत के बड़े बड़े नेताओं को एक के में चिन फाट श conc ráp शूरेन सुर्इल 2 12 अरविंद केजृवाल को पकड़ के जेल में डाल दिया को सारे भी पक्षी नेताوں और चार फरजी मुकद्में लगा गव्विर नायतिकता पर बता रहे हो और उत्तर भारत के लोग इस चीत को देख रहे हैं कि कैसे टार्गेट करकर के एक एक नेता को जेल में डाला जा रहा है हम लोग चपल उठाने के लिए बने हैं कि अपने बात चीत करेंगी कि इसके ड़ी 350 का कव्म ने उठाने क데क आप सवास्त्र अधी कानले कि एस जवाप ये नुद आप मैं ये कह रहा हूं आप ये है कि दिल्ली की जन्ता का काँ नहीं नहीं कि उसका जएव पूछे ना कि आपशे ना स्वास्त विभाग का का कि विजली विभाग का का नहीं हो रहा है कि फ्री विजली बंद हो गई है यहां पे कि फ्री पानी बंद हो गया है कि फ्री माताओं बेनों की बसकी यात्रा बंद हो गई है आप पूछे ना बताईए बताता हूं मैं आपको एक चीज आँ बताईए मुझे कठिनाईयां आप लाख पैदा करते रहिए दुस्वारियां आप लाख पैदा करते रहिए उन परिस्तितियों में भी हम लड़ रहे ना उसे काम तो कर रहे हैं दिल्ली के लोगों का दिल्ली के महला क्लीनिक और स्वास्थ वेवस्था की पूरी दुनिया में तारीफ होती है यही मुझे